पायलट को मिला मोदी सरकार का साथ, मुश्किल में फंसे ashok gehlot. Rajasthan में केंद्रीय जांच एजेंसियों की एंट्री से बैकफुट पर congress सरकार। गहलोत का दावा, जहां चुनाव होता है वहां ईडी पहुंच जाती है। इसे इत्तेफाक ही कहेंगे कि Rajasthan के सीएम ashok gehlot थोड़े थोड़े दिनों के अंतराल पर दावा करते रहते हैं कि sachin pilot के तार bjp से जुड़े हुए हैं। वो 2020 में हुई बगावत की याद भी दिलाते रहते हैं। इसी के सहारे वो पायलट पर निशाना साधते रहते हैं। गहलोत समर्थक विधायकों का तो यहां तक दावा है कि वो शाह के संपर्क में थे और आज भी हैं कि पता नहीं, लेकिन 2020 में जरूर शाह के संपर्क में थे। पायलट और गहलोत के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर लंबे समय से चल रहा है। पायलट ने पेपर लीक मामले में भी अपनी सरकार के खिलाफ आंदोलन शुरू करने का ऐलान किया था। 11 मई से 15 मई तक अजमेर से जयपुर तक की 125 किलोमीटर की पदयात्रा की थी और अपनी ही सरकार को 15 दिन का अल्टीमेटम दिया था। गहलोत ने पायलट की चेतावनी पर तो कोई ध्यान नहीं दिया, लेकिन केंद्र की नजर जरूर इस पूरे मामले पर पड़ गई है और वो sachin pilot के साथ खड़ी हो गई है। पेपर लीक मामले में जिस तरह की जांच राज्य सरकार करा रही थी, उससे sachin pilot खुश नहीं दिख रहे थे। दावा कर रहे थे कि बड़ी मछलियों को बचाया जा रहा है और बेकसूर लोगों को फंसाया जा रहा है। पायलट की बात गहलोत ने भले ही न सुनी हो, लेकिन केंद्र सरकार तक जरूर पायलट की आवाज पहुंच गई और केंद्रीय एजेंसियां हरकत में आ गई। पेपर लीक मामले में अचानक ही ईडी की Rajasthan में एंट्री हो गई और उसके एक साथ 28 ठिकानों पर छापेमारी की। ईडी की इस कार्रवाई से सूबे की सियासत गर्मा गई है। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने ईडी कार्रवाई पर कई सवाल खड़े कर दिए हैं। वहीं bjp ने ईडी की कार्रवाई को जायज ठहराया है। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने ईडी की छापेमारी पर आपत्ति जताई है। गहलोत ने कहा कि Rajasthan का भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी कि एसीबी अच्छी जांच कर रहा है। ईडी सीबीआई Rajasthan में एंट्री के लिए तरस रही है। गहलोत ने कहा कि ईडी के बारे में कहा जा रहा था कि अब आने वाली है, हम तो इंतजार ही कर रहे थे। उनको लिस्ट दे दी गई है कि आप देखो इसमें कहां कहां तक पहुंच सकते हो, किस किस की थोड़ी बहुत पोल मिल सकती है। छोटी मोटी हर गलती हर व्यापारी और उद्योगपति से हो जाती है। हर व्यक्ति से नहीं चाहते हुए भी सिस्टम ऐसा उनमें गलती हो जाती है। सरकार की जैसी प्रक्रिया है उसके अंदर छोटी मोटी कमी रहती है, इसलिए चार्टर्ड अकाउंटेंट लगाए जाते हैं। उसमें अगर आप ईडी को घुसा दो तो क्या मतलब है। Rajasthan congress के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि हम तो ईडी का इंतजार कर रहे थे, हम तो इनका स्वागत करेंगे। ईडी पॉलिटिकल टास्क लेकर आई है। मोदी शाह की केंद्र सरकार के चुनाव से पहले हर राज्य में ऐसा करती है। पहले उन्होंने कर्नाटक में किया, छत्तीसगढ़ में कर रहे हैं और अब Rajasthan में भी उन्होंने अपना खेल चालू कर दिया है। लेकिन bjp को गलतफहमी निकाल देनी चाहिए। ईडी इनकम टैक्स से चुनाव नहीं जीते जाते, चुनाव जीतने के लिए लोगों का दिल जीतना पड़ता है। डोटासरा प्रदेश congress मुख्यालय जयपुर में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। दूसरी तरफ इस मुद्दे पर आंदोलन चलाने वाले bjp के राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा का दावा है कि इस घोटाले में कई मंत्री और सीएम दफ्तर के अफसर शामिल हैं। ईडी की जांच में अब ये बड़े मगरमच्छ पकड़े जाएंगे। सांसद राज्यवर्धन राठौर ने आरोप लगाया कि Rajasthan में पेपर लीक घोटाले में चोर छोटी मछलियां पकड़ रहे थे, असली गुनहगार अब पकड़े जाएंगे। 2021 में आयोजित हुई रीट परीक्षा में पेपर लीक हुआ था, उसमें 26 लाख छात्र बैठे थे। उसके बाद 3 और परीक्षाओं में पेपर लीक हुए। इनमें पिछले साल दिसंबर में आयोजित हुई सेकेंड शिक्षक भर्ती परीक्षा भी शामिल है।
इस परीक्षा में तो पेपर माफियाओं ने अभ्यर्थियों को उदयपुर में एक बस में बिठाकर पहले से खरीदे गए पेपर से नकल कराई थी। Rajasthan में करीब 10 भर्ती परीक्षाओं में पेपर लीक होने का आरोप है। उनमें से कुछ रद्द हुई थी। Bureau report, the Navdarpan news.